स्वागते आप सभी कामारी खास पेश कश्मी नमस्कार आपके साथ में हूँ अंकुश वाजपी 2013 में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद देश में होने वाले चुनाविक प्रक्रिया में एक क्रांती कारी बदलावाया सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आईउक को आदेश दिया था कि बैलेट पेपर और एवियम से होने वाले चुनाव में एक और आप्शन मद्दाताओं को दिया जाए और वो आप्शन था नोटा का इस आदेश के बाद से जो 2013 के बाद जितने चुनाव हुए उसमें नोटा का इस्तमाल किया लोगों ने लाखों लोगों ने इसका इस्तमाल किया लेकिन सवाल अभी वही बना हुआ है कि क्या नोटा का विकल्प का कितना फाइदा चुनाविक प्रक्रिया में आया है वो ए एक एहम पस्ट आज भी बना हुआ है। इसके इस्तमाल पर मद्दाताओं को चुनाओं में उम्मिद्वार को नकारने का अधिकार देते हुए सुप्रीम कोट ने कहा था कि इस फैसले से भारती राजनीती की गंदगी दूल जाएगी। मद्दाता भ्रष्ट और अनैतिक चरित्र के उम्मिद्वारों को रिजेक्ट कर देंगे। इसके बाद राजनीतिक दलों को सही उम्मिद्वार खड़े करने पड़ेंगे। इस फैसले का हर तरफ स्वागत हुआ। हलाकि राजनीतिकार नोटा के सिस्टम को सीधे तौर पर गलत तो नहीं मानते लेकिन नोटा में बढ़ती मद्दाताओं की संख्या को वो दुर्भागे पूर्ण जरूर मानते हैं। मुझे लगता है ये इस सितिया ठीक नहीं है। लोक्तांत्रिक व्यवस्था में अपने मतादिकार का प्रियोग येस और नो में ही करना चाहिए। लेकिन दुर्भागे से 60-65 सालों में कांग्रेश ने जिस प्रकार से शासन किया, जिस प्रकार से समाज का भावनात्मक शोशन करके ये अथार्थ में कुछ किया नहीं। उसके कारण से समाज के भीतर अविश्वास धीरे धीरे बहता गया। और उस अविश्वास की परणिती कहीं अगी हमें नोटा में दिखाई देती है, लेकिन पुनेव विश्वास लोट रहा है, आप देखिए देश में लोगतांत्रिक विवस्था के प्रती, सरकार के प्रती, तेजी से विश्वास बढ़ रहा है, और आज सारी दुनिया में भारत की साख बढ़ रही है, पिछले दस सालों में तो हलत यह हो गई थी, कि दुनिया में हम लोग घष्टाचारियों के देश के रूप में जाने जाते थे। तब तक अकेला नोटा का बटन बदलाव नहीं ला सकता। इस पूरे मामले में कॉंग्रेस ने नोटा प्रक्रिया का समर्थन किया है, साथ ही ये भी वकालत करते हुए कहा है कि राजनितिक पार्टियों को साफ और स्वच्छ छभी वाले उमिद्वारों को ही चुनावी मै राजनितिक पार्टियों को साथ बदलाव देखने को नहीं मिला है। इस प्रक्रिया को शुरू करने का जो मकसद था वो आज भी अधूरा है। नहीं को उम्मीद थी कि नोटा का इस्तमाल होने के बाद राजनितिक पार्टियों साफ स्वच्छ नेताओं को ही अपनी पार्टि से चुनावी मैदान में उतारेंगी। लेकिन ऐसा होता दिखाए नहीं दे रहा है। ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि आगे आने वाले चुनाव में नोटा को लेकर राजनितिक पार्टियों सीरियस होती हैं। या फिर ये प्रक्रिया महस दिखावा बनकर ही रह जाएगी। बोपाल से डिनन के लिए टैमरामेन अमीद के साथ संदीप मिश्रा की रिपोर्ट। तो सवाल यही कि आखिर सुप्रिम कोट का जब आदेश निकल कर सामने आया था उसके बाद से ही नोटा का विकल्प दे दिया गया था चुनाव आयोक की तरफ से और मकसद साफ था कि राजनिती में वो लोग कदम रखें जो कि सवच छवी के हों लेकिन क्या पांच साल बी अटलाव आया या फिर नहीं चर्चा करेंगे तीन महमान रिस्परक्ति स्टूड्यो में हमारे साथ मौजूध हैं कॉंगरेस प्रवक्ताद दूर्गेश शर्मा जी हमारे साथ जुड़ए हैं और आशी शकरवाल जी हमारे साथ बीज पी बिजूप्रवक्ता जुड़ए ह उसके बाद कई राज्यों में विधान सबा चुनाव होते हैं मद्यप्रिदेश राजस्तान की बात करें और भी पाँच सालों के बीतर जितने राज्यों में विधान सबा चुनाव हुए हैं लोग सबा चुनाव भी हुआ है अभी तक लगभग एक करोर 35 लाक मद्दाता नो नितिक पार्टियां साफ चबी वाले उमिद्वार उता रही है क्या मानते हैं सबसे पहले तो अंकुजी मैं आपके इस चैनल को बढ़ाई देता हूं कि बड़ा एक आपने संजीत की भरा विशय उठाया यह नोटा एक ऐसा विशय है जिसमें हम सब को दलगत राजनीची से उपर उठकर भारतिय लोकतंत्र के विशय में सोचना होगा देश जब आजाद हुआ तो बाबा साहब अंबेटकर ने जो एक संबिधान दिया और जो विवस्ताइं दी वो निश्य थी अपने आप में परिपूर थी मगर वो पार्टियां जिनोंने लगातार इस देश पे साट सतर साल तक शाशन किया और जनता से किये गए वादे उनको नहीं पूरे किये तो धीरे धीरे जनता में अविश्वास पैदा हुगा और आज ये स्थिती आई कि पिछले 2014 के चुनाव में एक प्रतिशत लगभग लोगों ने नोटा के बटन को दबाया देखिए हमें ये समझना पड़ेगा कि नोटा जनता का एक अविश्वास है राजनितिक पार्टियों और उनके द्वारा जो प्रतने धी उनको दिये जाते हैं उनके प्रति ये इस बात का भी धोतक है कि हमारे देश में इस पिछले कुछ सालों में दशकों में एक शशक लीडर्शिप नहीं थी जो आज के समय में आप देखें तो नरेंदर मोदी जी ने जिसकी भरपाई किये उस पद को उनोंने भरा है आज आप देखें तो गिरती हुई साख ज जुनाव में लोकतंत्र में आप पाएंगे कि जो एक प्रतिशक नोटा था वो से कम हो जाएगा और इस बात को चिंता की बात जरूर मानता हूं मैं और हम सब पार्टियों को विचार करना चाहिए दलगत राजनीती से उपर उठकर कि हम कैसे साफ सवच छवी के लोगों को कि इसके पीछे ये तरक भी माना जा सकता है कि जो पुराणी सरकार के हम बात कर लें केंद्र में उनके बादों से कारियों से जनता खुश नहीं थी यही वज़़ा थी कि हम चुनाओं का जो अमिदवार हैं उनका भाषकार करते हैं चुकि पहले जो हमारे जन पतिनी दी थ क्योंकि भारती जनता पार्टी अपना जनाधार कायम नहीं रख पाई तो एक बार जब समाजवादी पार्टी आती थी तो उत्तर प्रदेश में पूरे में भाय का माहुल आ जाता था और वहां पे गुंड़ा तत्वाभी हो जाता था और जब जनता उससे उपके बहुजन स पार्टी की मोधी सरकार ने और प्रदेश में हमने जिस तरह के काम किये हैं जनता के प्रती खोया हुआ विश्वास मुझे ऐसा लगता है राजनीती में आपको लॉटता हुआ दिखेगा चार्मा जी क्या लगता है लोकतंत्र में कितना फायदा हुआ है नोटा के बठंग के लिए चोड़ा गया था पर जिस तरीके से अभी कुछ एक जगे देखने को मिल रहा है कि कहीं कहीं नो हजार से लेके पांच हजार तक व्यक्ति एक एक विधानसवा में वोट डाल रहे हैं और नोटा पे डाल रहे हैं तो लगता है कि नोटा का कहीं दुरुपयोग तो क्योंकि नोटा के जो वोट डल रहे हैं वो लोकतंत्र की जो हमारी चुनावी प्रक्रिया है उस पर ही सवाल पैदा करने लगा और जिस तरीके से पूरे देश के अंदर चुनाव प्रक्रिया पर एक अविस्वास का वातावरा अभी देखने को मिल रहा है हर पार्टी जित सवाल नहीं उठाया कॉंग्रिस ने कहा कि विपक्च यदि ये चाहता है कि एवियम से चुनाव ना हो तो हम भी विपक्च के सभी दलों के साथ हैं तो सवाल तो हर तरफ से उठ रहे हैं और उठने का लाज़म कारण भी है कि जिस तरीके से देखा कि गुजरात में चुना हमने पकड़ी जब चुनाव आयोग के समख्च हम गए उनने के दिया भीया यहां तो कोई नहीं है फिर अभी 24 लाग कहां से आ गए तो यह जो चुनावी प्रक्रिया पर यह चुनाव आयोग ने जो अपनी है ऊपर अपनी कारशेली से सवाल उठा दिये मुझे लग रहा ह है आने वाले समय में नोटा और ज्यादा दबने वाला है क्योंकि आज जिस तरीके से चुनाव भारती जन्ता पार्टी ने कॉंग्रेस के प्रती एक दुरभावना पूर्ण पूरे देश में करने का प्रयास किया और वो सफल भी हुई उसके कारण आज हम केंद से बाहर है और जो उनकी करनी है वो सब को दिखाई दे रही है तो उन पर से भी भरोसा उठाए यदि भरोसा नहीं उठा होता तो आज उत्तर बिदेंदर के अंदर जो है समाजवादी और बहुजन समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी लोग सभा में पुन है उप चुनाव में नही ज्यादा मद्दाता प्रयोग करते दिखाई देंगे राजनितिक पार्टियों को चुनाव प्रक्रिया को निस्पक्ष रखने के लिए और उसको ताकतवर बनाना चाहिए कॉंग्रेस के साचन काल में हर वर्ष या जैसे जैसे आवशक्ता अनुसार चुनाव प्रक्रिया को और सशक्त बनाने की आवशक्ता आई कॉंग्रेस के साचन में ही वैलेट पेपर से हम एवी एम तक आये हैं कॉंग्रेस के साशनकाल में ही शेशन जी आये थे जिन्होंने चुनाव प्रक्रिया को पूरी तरह से एक पार दर्शिता कर दी थी आज चुनाव कॉंग्रेस के साशनकाल क्या ही है कि सबकी जेब में कार्ड है और उसके आधार पर वोट डलता है पर आज जिस तरीके से भारती जंता पार्टी की कारशेली उस वोटिंग मशीन पर जिसको एवीम के रूप से जाना जाता है उस पर पूरे देश में सवाल उठवा दिया जिस तरह से बोगस वोटरों की फैरिस ट्रेक लंबी वोटर लिस्टों में मिल रही है हम साट लाग ब करिया के लिए और चुनाव आयोग के समक्ष एक कोश्चन मार्क लगाता है हमने बोला था जब जब कोलारस मुगावली में हम चुनाव के दुरान पहुंचे वहां हमें वोट बहुत सारे फरजी मिले चुनाव आयोग ने कलेक्टर की उपर कारवाई करके बताया कि हाँ य तो ये सब जो चीजे हैं ये चुनाव प्रक्रिया पे लोकतंतर के हमारे जो इस्थम हैं उनके उपर सवाल पैदा कर दिया है और उन पे लोगों का अविस्वास पैदा कर दिया है तो ये अविस्वास मेरे देश के लोकतंतर के लिए घातक है इस अविस्वास को दूर करन के लिए भारती जंता पार्टी को भी मांदारी से सामने आना चाहिए चुनावाय को निस्पक्च रहने देना चाहिए उसको और ताकत देना चाहिए को निस्पक्च रूप से काम करें विपक्च यह दि कोई मांग कर रहा है तो उस पे भी ध्यान देना चाहिए यदि नहीं बंद करना है कोई बात नहीं है जो और कोई ऐसी प्रक्रिया लेकर आना चाहिए जैसे अभी हमने फिर एक बात करी है कि जो परची है वह साथ मिनट तक साथ सेकेंड तक आपको देखने को मिलती है क्यों ना उसकी वी काउंटिंग करा ली जाए आप इवीम की वी जिंदा पार्टी ने देश में कर दिया है चुनाव प्रक्रिया में उसने पार दस्चिता को खतम कर दिया है शक की सुई पूरी चुनाव प्रक्रिया पर खड़ी कर दी है और यह ऐसा होता क्यों है लेकिए आप करनाटक में अगर सरकार बना लेते हैं अगडबंदन के बा है महिने वरबाद में खुद कह रहें कि 24 लाक है यह वोही सिस्टम है ना कोई नया सिस्टम तो नहीं आया एक मैने दो मैने पहले उसी सिस्टम ने बोला कि वोटर फर्जी नहीं है फिर आके कही दिया कि 24 हैं हम कहने हैं कि अभी भी हैं उसको क्यों नहीं आप जांच प्रक्रिया में लेकि आ रहें और क्यों उस व्यक्ति को वहां पर अभी तक दंडित नहीं किया जा रहा जो 24 लाग वोटरों को जोड़ा गया तो यह सवाल उठ रहें इससे लोगों के बीच में चुनावी प्रक्रिया की उपर और जो नोटा की प्रती जो रुजान है वो बढ़ रहा है ठीक है अनिल जी क्या लगता है नोटा के आप्शन के आने के बाद कितना फायदा हुआ इस ऑप् की पूर्टी के लिए नोटा की विवस्था की ठीक वा सुद्देश की पूर्थीई सहतू हुआ को कि दुणिया बऱ्चनाय हो गया और वो थो रही हो गया प्रदोर्चय क्या मतदा कई वार अपने उसीं पावजूद के बावजूदं होता तो अढ़ता है कि पहले ये सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि नोटा में जिस तेजी के साथ संख्या बढ़ रही है और चुनाओं के बाद उस छेतर के मद्दाताओं ने नोटा का उपयोग किया है उनसे बेट करके आपके पास क्या परेशानी है आखिर आपने कि नाराजगी नाराजगी दूर करने के प्यास नहीं किये जाते काउंटिंग के बाद उनको बोला दिया जाता है तो समस्यां तो यथा बत रहती ह है और वो नोटा का उपयोग आने वाले समय में भी करते हैं क्योंकि उनकी समस्य कहल नहीं होता पहली चीज दूसी चीज हमारी चुनावी प्रकरिया में प्रकरिया में कई विसंगतियां आ रही है पिछले वार आप देखिए कोला रास और रेशियों पर वगरा में जो को हटाया गया यह इस बात का प्रमाण है कि कहीं ना कहीं चुनावी प्रकरिया में हस्तशेफ हुआ है और इसलिए चुनाव आयोग ने कांग्रेस की शिकायत पर यह कारवाई करी थी और यहीं सब चीजे आती हैं इससे मद्दाता नाराज होता है तो वो नोटा का होता है एक अहम प्रशन अपने अने जी उठाया है कि आखिर यह जानने की जुरूत है कि मद्दाता नोटा का उपयोग क्यों कर रहा है नाराजी क्या है यह यह राजियती पार्टियों की भी जिम्मेदार ही है कि आप विकास यात्रा भी निकाल रहे है जन आशिरवाद य जन जागरन यात्रा लेकिन मद्दाता आखिर चाहता क्या है यह एक प्रश्ण पूठने के जुरुत है बेराल एक छोटे से ब्रेक के लिए में आप पर रुकेंगे खास पेश्कश हमारी लगातार जारी है देखते रहें डिये में कि अब प्रिये बेहन और भाईयो मेरी सरकार का लक्ष विकास और जनकल्यान और जनता में भी जो सबसे पीछे और सबसे नीचे हैं गरीब है निम्न मद्धम भरगी है मैं मानता हूं कि सरकार के खजाने पर सबसे पहला हक उनका है उतलिए मुक्वंत्री जनकल्यान योजना सम्वल ऐसे गरीब और निम्न मद् बिजली के बड़े बिलों से परिसान थे एक लाग पचास जार कहां से गरीब और निम्नमत धंबर की देगा उसलिए इस योजना में हमने तै किया कि जिनके बड़े बिजली के बिल है वो बिजली के बिल वो नहीं भरेंगे उनकी तरफ से सिवराज सिंग चौहान भरेगा सर कर सकें सिवरे लगाये जा रहे हैया है रेजिस्टेशन करवाया जा रहा है आप अपना बिजली का बिल ले के पो ये पर आप मुख मंत्रीterior जनकर ले आर योजना में पंजिकृत नहीं तो आपके बिजली का बिल जमा होगा यह बाद में जीरो बिजली बिल का प्रमाण प पास नहीं तो वो connection भी free में दिये जाएंगे, निसुल के दिये जाएंगे, और बिजली से संबन्द, छोटी मोटी जो धाराएं, मामले, 126, 135, 138 में दर जाएं, वो भी हम बापस ले रहें, गरीब पे कैसा मुकादमा छोटा मोटा, मेरे बेहनों और भाईयों, खुली हवा मसास लेजे, इस योजना की अंतम तथी भी कोई नहीं है, तो आएए, इस योजना की लाब उठाएंगे. Dr. C. V. Raman University, for over a decade, we at CVRU have strived to impart world-class education and have established ourselves as the preferred university of Central India. Consistently making our mark in the education landscape, we rise above the ordinary. We are Dr. C. V. Raman University, the pride of Chhattisgarh. Dr. C. V. Raman University, by Knoth Barcoire, थेतिया लहलाना थी ए, अरे बाशाओ का ज्यान बताती है, किताबे अभी व्यक्त करना सिखाती है, किताबों में रॉकेे ऍहाराज है, किताबों में साइन्स की आवाज है, किताबों का कितना बड़ा संसार है किताबों में ज्यान की बर्मार है क्या आप नन्हों की दुनिया में जाना चाहेंगे? बच्चों को नई-नई किताबों से मिलाना चाहेंगे? मैं तो जा रही हूँ स्कूल, क्या आप नहीं आएंगे? जी हाँ, एक बार फिर हो रहा है मिल बाचे मध्य प्रुदेश कारिक्रम 17 अगस्त को कारिक्रम से जुड़ने के लिए अपना पंजियन www.school चले हम.mp.gov.in पर करें आप चाहें तो अब हर शनिवार बाल सभा के दौरान भी स्कूल पहुच सकते हैं बच्चों को प्रोच साहित करने अधिक जानकारी के लिए milmil.banchyinbache at the rate mp.gov.in पर इमेल करें ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे खास पेशकश लगातार जारी है दोनों महमान हमारे साथ मौजूद है और आशी जी अगला प्रशन आपसे रहेगा मेरा जस तरह से ब्रेक पर जाने से पहले अनिल जी ने एक प्रशन उठाया था कि नोटा का विकल्प और दिया गया है उसके बाद से ही इसका कई मद्दाताओं ने प्रयोग किया है आने वाले वक्त में नोटा का और ज्यादा संख्या में मद्दाता प्रयोग करेंगे लेकिन यहां पर राजनेतिक पार्टियों का जिम्मा है कि अगर नोटा पर मद्दाता ज्यादा विश्वास कर रहा है तो उसके पास जाकर उसकी क्या कुछ परेशानिया है उसे पूछे कि आखे वो नोटा का उप्योग चुकि कई जगा देखने में आता है कि मद्दाता पहले इस पश्ट कर देता है कि हम या तो चुनाओ का भाईश्कार करेंगे या फिर हम नोटा पे बटन दबाएंगे तो क्या ये जिम्मा नहीं बनता चुकि बीजेपी की बात करूँगा सीम जन आशिरवाद यात्रा निकाल रहे हैं उससे पहले विकास यात्रा जब निकाली गए थी तो आपके 104 विदायक ऐसे थे जो विकास यात्रा में शामिली नहीं हुए थे तो जनता के बीच आखिर को पहुचे ही नहीं तो समस्या आखिर वो जानेंगे कैसे और समस्या नहीं जानेंगे तो फिर जाहिर सी बात है कि नोटा का प्रयोग लगातार बढ़ता जाएगा देखि इसमें एक तकनीकी मुद्दा है सबसे पहले तो चुनाव आयोग मतदाता की आइडेंटिटी किलियर नहीं करता है इसलिए नोटा में किसने वोट किया ये लिस्ट कभी भी पॉलिटिकल पार्टी उसको नहीं मिल सकती है और मिलनी भी नहीं चाहिए दूसरी बात देखि कॉंग्रेस जिस तरीके से दंब भरी हुई बातें करती है अगर कॉंग्रेस चुनावी प्रक्रिया पे ही सवाल उठाने लगेगी और चुनाव आयोग पे ही सवाल उठाने लगेगी तो बिलकुल उस तरह से हो जाएगा कि जिस थाली में खाएं उसी म पार्टी को देखती है मैं ऐसा मानता हूं कि बाबा साहब अम्बेटकर के सम्विधान ने जो संस्थाइं दी है वो विश्व में अपने आप में एक आयाम इस्थापित करती है उन पर किसी भी तरीके का सवाल उठाना लाजमी नहीं है कॉंग्रेस इस समय अस्थित्य की लड़ाई लड़ रही है कॉंग्रेस का जनम एक विदेशी ने किया था और आज सूनिया गांदी जी जो एक विदेशी उनके नित्रत में इसका खात्मा होने वाला है इसको कहते हैं त्योरी ओफ एवॉल्यूशन त्योरी ओफ फेट सी थोड़ी आ रही होती जहां तक भारती जन्ता की बात है तो फार्रेटी जन्ता सतत्त लावर्फ के समक्षव उपस्तित होते हैं और आप आप देखेंगे कि अगर हमने वह वादे पूरे नहीं किये होते तो इतनी कड़ी बारिश में भी च्छाते लेकर लाखों के संख्या में आपको जनता नहीं दिखती मैं समानता हूं आपने जो बात कही पॉलिटिकल पार्टी की जिम्मेदारी है कि उनको राजनीती शुचित और अच्छे कैंडिट्स जनता को देने चाहिए और अपने वादे निभाने चाहिए अनिल जी जिस तरह से प्रशनी उठा है नोटा के उप्योग का और लोकतंत्र में इसका क्या फाइदा हुआ कितना फाइदा हुआ इसका लेकिन जब यह सवाल राजनीतिक दलों से पू लग जाती है अंगोज जी आप सही कह रहे हैं कि नोटा का उप्योग बदाता क्यों कर रहे हैं उनकी क्या नाराजगी है और उस नाराजगी को कैसे दूर किया जाना चाहिए इसको छोड़ अगर राजनेतिक दल यह कहेंगे कि साब वो नोटा वाला आप्शनी हमारे समझ म नियारा जैसा भी भारती जनता पार्टी के प्रवक्ता पारशार जी बोल रहे हैं तीवी पे कि हम इस पक्ष में नहीं है केवल मदाताओं के बीच में होना चाहिए इससे इतर नहीं होना चाहिए मैं समझता हूँ यह गलत है जन्भावनाओं का ध्यान रखा जाना नोटा का मतलब यह होता है कि आदमी में नाराज़ी किस बात को लेकर है वही वह उसको अपनी नाराजगी नोटा का बटन बटन विक्त करता है और अधिकांश आप देखें ना राज़गी मौजूदा सरकारों से होती है, पूर्व सरकारों से कभी नहीं होती, क्योंकि को आता चाहता है जेट्र का विकास अधिकाथ लैकर करता है और नइसक्षा अगर सकताधारी दल हो विपख्ष को वह दोनों की बात कर रहा हु नाल विए किस तरहीं से आपकी नाराज़गी दूर कर सकते हैं कि दो वारा अगले चुनाओं में आप नोटा का प्रियोग ना करें इसको अगर छोड़ के हम उनको भूल जाएंगे विस्राद देंगे तो वह समस्या समाप्ते नहीं होगी डेवाई डेव बढ़ेगी जब बीजेपी की विकास यात्रा निकली थी उसके बाद एक रिपोर्ट तयार हुई एक सो चार प्रिजियों के प्रिटी जब लोगों की नाराजड़ी होती है तो मामला तूल पकड़ता है अब उसको हम अगर दवाने की कोशिश करें, तो हम हमारे हाद से अपना अहित कर रहे हैंगे, हमें लोगों की नाराजगी दूर करना चाहिए, रही बात इसकी के अब आज भले ही कहें के जन आशिरवाद यात्रा में भीड उमड रही है, कांग्रेस दावा कर रही है, के उनकी पोल खोलो यात्र सभी राजनेतिक दलों का ये फर्ज बनता है, कि मत दाता को पांच साल में एक बार अपना प्रतिर्थी चुन के तो भेजना ही पड़ेगा, अगर जिम्मेदारी का निर्वहन नहीं होगा, किसी भी कारण से तो दुर्भाग्यपूर्ण होगा, और लोकतांतरिक प्रक्रिय से खिलवार होगा, ये हम मानते हैं, बाकी नोटा जो सुप्रीम कोट के आदेश से हुआ, हम ऐसा मानते हैं कि राजनेतिक पार्टियों को खुद उसमें आगे आके एक अच्छे कैंड़िट देने जी ताकि नोटा का वर्चस अपने आप में समाप्त हो जाए, ये जो बात कारवाई होगी और हमारा तो मुखिया जा रहा है, हमारा तो मुखिया जा रहा है उसको अपार जन समर्थन मिला, इससे लोग अगर तकलीफ में आते हैं तो आएं, क्योंकि हमें तो जनता का आशिरवाच चाहिए, जी चले बहुत-बहुत शुक्री आप दोनों का चर्चा उम्मिदवार सामने हो ताकि वो अपने मताधिकार का उपयोग कर सके, लेकिन जब से ये आदेश आया जिन जिन राज्यों में चुनाओ हुए, वहाँ पर नोटा का बड़ी संख्या में प्रयोग किया गया, लेकिन सवाल यही कि आखिर जो मकसद था नोटा के पीछे का, वो क्या साकार हो पाया, सवाल अभी भी बना हुआ है, चुकि नोटा का आने वाले वक्त में बड़ी संख्या में मत दाता प्रयोग करने वाले हैं, जिस तरह से अनिल जी ने चर्चा के तौरान कहा, चले फिलाल हमारी खास पेशकर्ष में इतना ही, डिनन पर खबरे लगा पातार जड़ी ने चार्चार्चार्चार्चार्चार् झाले चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्